हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं Balapir Electronics चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम एक सर्किट डायग्राम बनाए हैं जैसा कि आप देख रहे हैं, और यह सर्किट डायग्राम दोस्तों हम बनाए हैं। देखिए हम यहाँ पर लिखे हुए हैं IC TDA4865, यानी दोस्तों IC TDA4865 vertical section circuit diagram in LG CRT TV fault voltage details. ठीक है, तो दोस्तों हम इसी के विषय में बात करेंगे। दोस्तों ये जो आप सर्किट देख रहे हैं, यह चित्र, यह दोस्तों आईसी का चित्र है, और यहाँ पर जो आप देख रहे हैं यह तीर के नोखी वाला, यह दोस्तों अर्थ का सिंबल है। यह दोस्तों अर्थ है, इसको दोस्तों हम नेगेटिव भी कह सकते हैं। और यह दोस्तों आप देख रहे हैं एक पाई छोटा और एक पाई बड़ा, यह माइनस प्लस, यह दोस्तों कंडेंसर का सिंबल है। ठीक है, यह दोस्तों हमारा डायोड का सिंबल है। यह दोस्तों हमारा पीएफ है, देख रहे हैं, और यह दोस्तों हमारा रेजिस्टेंस का सिंबल है। ठीक है, देख लिए हैं। तो आईसी दोस्तों देखिए हमारा यह है, और यही दोस्तों आईसी लगा हुआ रहता है एलजी सीआरटी टीवी में वर्टिकल सेक्शन में 4865। आपको नज़दीक से दिखाते हैं, देखिएगा। देखिए दोस्तों TDA4865AJ, यही दोस्तों आईसी है। इसका दोस्तों पिन है, देखिए ऐसे पिन इसको गिना जाता है। देखिए तो इसका एक नंबर पिन कौन है और दो नंबर पिन कौन है, तो आपको ऐसे आईसी पकड़ना है और ऊपर वाला पिन यहाँ वाला सबसे पहले पकड़ना है। तो यह दोस्तों एक नंबर पिन है और नीचे वाला दोस्तों ये दो नंबर हो गया। ठीक है, फिर ऊपर वाला दोस्तों तीन नंबर है, यह ऊपर वाला, और नीचे वाला चार नंबर है। ऊपर वाला दोस्तों ये पाँच नंबर पिन है, नीचे वाला छः नंबर है, और ये ऊपर वाला दोस्तों हमारा सात नंबर पिन है यहाँ वाला। ठीक है, यही दोस्तों पिन गिनने का तरीका है। तो इसमें भी हम दोस्तों बनाए हैं, देखिए ये एक नंबर, दो नंबर पीछे, तीन नंबर आगे, चार नंबर पीछे, पाँच नंबर आगे और छः नंबर पीछे और सात नंबर दोस्तों आगे। तो चार पिन आगे और तीन पिन पीछे होता है। ठीक, समझ गए हैं आप। ऐसे ही दोस्तों आईसी इसमें लगता है। तो आईसी के विषय में तो आप समझ गए हैं। अब कंडेंसर रेजिस्टेंस के विषय में आप समझ लीजिए, ठीक है, और पीएफ के विषय में। देखिए दोस्तों ये हमारा रेजिस्टेंस है। रेजिस्टेंस ऐसा ही होता है दोस्तों, इसमें हाफ वाट, फोर वाट और एक वाट, दो वाट का रेजिस्टेंस होता है। ये दोस्तों हमारा डायोड है, ठीक है, काला वाला। ये जो आप उजला धारी देख रहे हैं यह दोस्तों पॉजिटिव का सिंबल है। ये यह वाला पिन दोस्तों पॉजिटिव है और इधर वाला दोस्तों नेगेटिव है। तो डायोड में भी सिंबल बनाया जाता है दोस्तों। देखिए ये जो डायोड में का हम सिंबल बनाए हैं, ये नोखी, तीर का नोखी वाला और एक पाई है, यह दोस्तों पॉजिटिव है यहाँ पर और इधर साइड दोस्तों नेगेटिव है। ठीक है, समझ गए हैं। अब दोस्तों आइए आपको रेजिस्टेंस के विषय में बता दिए। ये रेजिस्टेंस है, ये पीएफ है दोस्तों।
ये पीएफ है, तो पीएफ कहाँ कहाँ लगा हुआ है तो दिखाते हैं आपको। देखिए ये हमारा पीएफ है, इसमें दोस्तों ब्लू टाइप का पीएफ आता है, हरा भी पीएफ आता है, लाल भी कलर का पीएफ आता है, ठीक है। तो ये पीएफ है, ये पीएफ है, एक दोस्तों यहाँ पीएफ है 104 और ये दोस्तों यहाँ 104 पीएफ है। देख लिए आप पीएफ कहाँ कहाँ लगा हुआ है। और ये दोस्तों फिल्टर कैपेसिटर है बड़ा वाला, इसमें नेगेटिव पॉजिटिव होता है। ये देखिए जो माइनस का आप चित्र देख रहे हैं, यह दोस्तों नेगेटिव है और इस साइड दोस्तों पॉजिटिव है। तो इसमें भी दोस्तों देखिए एक प्लस और एक माइनस, तो यही दोस्तों है नेगेटिव और पॉजिटिव। तो ये वाला जो आप सिंबल देख रहे हैं इस कंडेंसर का सिंबल है, इसमें छोटा बड़ा सब किस्म का आता है, समझ गए हैं आप। और ये दोस्तों हमारा युक क्वाइल है, युक क्वाइल जो पिक्चर ट्यूब के ऊपर दोस्तों लगा हुआ रहता है, उसमें एक क्वाइल वर्टिकल सेक्शन का होता है और एक क्वाइल हॉरिजॉन्टल सेक्शन का होता है, दो क्वाइल उसमें भी होते हैं दोस्तों। अब युक क्वाइल को आपको दिखाते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों युक क्वाइल, ये पिक्चर ट्यूब पर दोस्तों लगा हुआ रहता है। इसमें एक दोस्तों वर्टिकल सेक्शन और एक दोस्तों हॉरिजॉन्टल सेक्शन का कनेक्शन होता है। देखिए इसमें भी चार तार हैं, दो तार से वर्टिकल सेक्शन और दो तार से हॉरिजॉन्टल सेक्शन का कनेक्शन होता है। ये युक कॉइल का सिंबल है, ठीक है, आप समझ गए हैं। अब चलिए सर्किट के विषय में बात करते हैं और फॉल्ट के विषय में बताएंगे और सारा वोल्टेज के इसके विषय में बताएंगे। तो वीडियो को अंत तक ध्यानपूर्वक स्थिर से देखिए, तभी दोस्तों आप अच्छे ढंग से समझ पाइएगा, ठीक है। और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो, तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन ऑल करें, ठीक है। और वीडियो को दोस्तों स्किप नहीं कीजिएगा, स्थिर से देखिएगा तभी दोस्तों आप समझिएगा। चलिए अब दोस्तों देखिए आईसी का एक नंबर पिन, तो इस पर दोस्तों प्लस सप्लाई होता है 14 वोल्ट। इसमें सबसे पहले दोस्तों समझिए कि इसका जो आईसी को चालू करने के लिए जो सप्लाई मिलता है नेगेटिव और पॉजिटिव, वह सप्लाई दोस्तों हमारा ईएसटी से आउट होता है, ईएसटी के पिन से आउट होता है नेगेटिव और पॉजिटिव। तो ये, ये सर्किट जो आप देख रहे हैं ये दोस्तों हमारा पॉजिटिव सप्लाई आ रहा है एक नंबर पिन पे, ठीक है। और एक नंबर पिन पे प्लस चौदह वोल्ट की सप्लाई दोस्तों है। दो नंबर पिन माइनस ग्यारह दशमलव दस वोल्ट की सप्लाई है।
तीन नंबर पिन प्लस तेरह दशमलव पैंसठ वोल्ट की सप्लाई है।
चार नंबर पिन माइनस चौदह वोल्ट सप्लाई है, इस पर दोस्तों नेगेटिव सप्लाई है। पाँच नंबर पिन जीरो दशमलव बीस वोल्ट सप्लाई है, ठीक है। और सिक्स नंबर पिन जीरो दशमलव सत्तर वोल्ट की सप्लाई है। और सात नंबर पिन दोस्तों जीरो दशमलव सत्तर वोल्ट सप्लाई है। छः और सात पर दोस्तों सप्लाई बिल्कुल सेम रहता है।
ठीक है, छः और सात नंबर पिन पे। अब दोस्तों ये तो हम सप्लाई लिखे, लेकिन कभी कदाल दोस्तों आपको किट में तकरीबन एक से पाँच वोल्ट तक सप्लाई दोस्तों आपको आगे पीछे मिल सकता है। ये तो चौदह वोल्ट आपको नेट मिलेगा, चौदह वोल्ट या सवा चौदह वोल्ट या साढ़े तेरह दशमलव अस्सी वोल्ट की सप्लाई दोस्तों रहता है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये दोस्तों सप्लाई ऐसा ही आता है। पॉइंट में दोस्तों थोड़ा सा सप्लाई एक से पॉइंट दशमलव वन से फाइव वोल्ट की सप्लाई दोस्तों आगे पीछे आपको मिल सकता है। इसमें सर्किट सर्किट के ऊपर डिपेंड रहता है, इसमें किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो सप्लाई के विषय में समझ गए। ये दोस्तों ब्लैक से सप्लाई लिखा हुआ और एक दोस्तों का लाल से भी हम सप्लाई लिखे हुए हैं। ये जो देख रहे हैं ये सप्लाई लिखा हुआ है। ठीक है, अब आप समझ गए हैं। अब चलिए आगे। यहाँ से दोस्तों देखिए ये जो सप्लाई जा रहा है ये हमारा पॉजिटिव सप्लाई का लाइन है दोस्तों। तो यहाँ पर डायोड लगा हुआ है, रेजिस्टेंस है और ये दोस्तों पीएफ है, फिर दोस्तों फिल्टर कैपेसिटर है। उसके बाद दोस्तों चौदह वोल्ट की सप्लाई जा रहा है। नेगेटिव सप्लाई में भी दोस्तों देखिए यहाँ पर डायोड है, ये पीएफ है और ये दोस्तों फिल्टर कैपेसिटर है। तो ये दोस्तों जो रेजिस्टेंस का वैल्यू होता है सेम होता है। आपको डायोड का वैल्यू जो होता है, डायोड का नंबर वह दोस्तों सेम होता है, रेजिस्टेंस का नंबर दोस्तों सेम होता है, पीएफ का नंबर दोस्तों दोनों का सेम होता है, फिल्टर कैपेसिटर का नंबर दोस्तों दोनों का सेम होता है। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों एक डायोड लगा हुआ है, यह डायोड का नंबर है दोस्तों I N चार हजार सात। एक दोस्तों यहाँ पर छोटा कंडेंसर है, इसका नंबर है सौ एम एफ डी पच्चीस वोल्ट। यहाँ पर दोस्तों दो सौ सत्तर ओम्स का रेजिस्टेंस लगा हुआ है। यहाँ पर दोस्तों छप्पन ओम्स का रेजिस्टेंस है, ये दोस्तों एक सौ चार पी एफ है। यहाँ पर सैंतालीस के रेजिस्टेंस है, एक सौ चार पी एफ है। ये दोस्तों एक सौ अस्सी ओम्स का रेजिस्टेंस है हाफ वाट का। यहाँ पर दोस्तों एक सौ अस्सी की जगह दो सौ वाट भी मिल सकता है, या दोस्तों इसमें थोड़ा सा आगे पीछे भी आपको मिल सकता है रेजिस्टेंस लगा हुआ। ये दोस्तों 4.7 ओम्स एक वाट या हाफ वाट का रेजिस्टेंस दोस्तों यहाँ पर लगता है। ये दोस्तों रेजिस्टेंस सब क्वार्टर में लगेंगे। और इधर से दोस्तों देखिए, इधर से तीर का निशान हम बनाए हैं, इधर से दोस्तों हमको सिग्नल आता है इस आईसी को चालू करने के लिए। इधर से तो दोस्तों हमारा हॉरिजॉन्टल सेक्शन से ईएसटी ट्रांसफार्मर से सप्लाई आया, लेकिन दोस्तों इसको चालू करने के लिए सिग्नल दिया जाता है सिस्टम आईसी से। जो सीआरटी टीवी के सर्किट बोर्ड में सिस्टम आईसी लगे हुए रहते हैं, उससे दोस्तों दो सिग्नल आता है। दोनों का देखिए सिंबल है, आईसी से सिग्नल आता है। इसमें दोस्तों सेम बासठ किलो का रेजिस्टेंस लगा हुआ है। बासठ के जगह पर दोस्तों सैंतालीस, छप्पन के रेजिस्टेंस आपको मिल सकता है, या उनचालीस के भी दोस्तों कहीं कहीं रेजिस्टेंस मिलता है। ये रेजिस्टेंस का वैल्यू दोस्तों दोनों का सेम होता है।
ठीक है, समझ गए हैं। ये दोस्तों देखिए 2.2 ओम्स का रेजिस्टेंस है, हम इसको दोस्तों कट किए हुए हूँ। इसका मतलब है दोस्तों कि यह किसी सर्किट में यह रेजिस्टेंस होता है और किसी में दोस्तों नहीं होता है, और ज़्यादातर दोस्तों आपको नहीं मिलेगा यह रेजिस्टेंस, किसी किसी बाई चांस कोई सर्किट में आपको मिलेगा। और दोस्तों इसके जगह पर, इस रेजिस्टेंस का जगह पर कहीं कहीं आपको पीएफ भी लगा हुआ मिलेगा। हम यहाँ पर दोस्तों लिखे हुए हूँ 2.2 ओम्स रेजिस्टेंस की जगह जगह किसी सर्किट में रहता है और किसी में नहीं रहता है, इसके जगह आपको पीएफ रहता है, पीएफ लगा हुआ आपको मिल सकता है। ठीक है, आप दोस्तों समझ गए हैं। ये रेजिस्टेंस का आपको मायने नहीं रखना है, ये रेजिस्टेंस आपको दिमाग से हटा देना है। ठीक है, समझ गए हैं आप अच्छी तरह। चलिए आगे और बात करते हैं। तो हम आपको इस आईसी के वोल्टेज के विषय में बता दिए, सारा सामान के विषय में बता दिए हैं। ठीक है, अब चलिए दोस्तों फॉल्ट के विषय में बात करते हैं। तो फॉल्ट देखिए, ये टीवी मान लीजिए कि है सबसे पहला फॉल्ट, और टीवी के बीच में एक मरकरी की तरह लाइन आ रहा है, एकदम दोस्तों पतला, ठीक है, सीधा। तो दोस्तों क्या खराब होता है, तो इस स्थिति में दोस्तों यह आईसी खराब होता है। सबसे पहले दोस्तों आपको चेक करना है वोल्टेज, कि हमारा वोल्टेज आ रहा है कि नहीं, सप्लाई वोल्टेज। अगर सप्लाई वोल्टेज ओके है, उसके बाद दोस्तों आपको चेक करना है हमारा आईसी से जो सिग्नल आ रहा है, यह सिग्नल कि हमारा आईसी से सिग्नल आउट कर रहा है कि नहीं। यह दोस्तों वर्टिकल सेक्शन का आउटपुट सेक्शन है, आईसी जो है आउटपुट सेक्शन है। और एक दोस्तों वर्टिकल ऑसिलेटर सेक्शन होता है, जो ऑसिलेटर सेक्शन दोस्तों हमारा आईसी में, सिस्टम आईसी में बना हुआ रहता है और सिस्टम आईसी से सिग्नल आता है। अगर सिग्नल नहीं आएगा तो दोस्तों टीवी की स्क्रीन पर मरकरी की तरह पतला एक लाइन आएगा। ठीक है, आप समझ गए हैं। चलिए दोस्तों, आप मान लीजिए कि यह अब लाइन आ रहा है, तो सबसे पहले आपको सप्लाई चेक करना है और सप्लाई सही है तो दोस्तों आईसी का सिग्नल चेक कीजिए। उसके बाद दोस्तों हमको ये आईसी को चेंज कर देना होता है, हमारा प्रॉब्लम दोस्तों सही हो जाएगा। और सिग्नल आ रहा है कि नहीं, आईसी सही है कि नहीं, कैसे पता चलेगा? तो दोस्तों करते हैं हम लोग क्या कि टीवी का सर्किट स्टार्ट करके हम लोग ज़मीन से ऊपर हो जाते हैं, किसी लकड़ी पर खड़ा हो जाइए, पटरा पर, या दोस्तों आप किसी सूखा हुआ बेड पे खड़ा हो जाइए और उंगली में थोड़ा सा पानी लीजिए, हल्का भींगा लीजिए ऐसे पानी को, और यहाँ पर जहाँ पर आईसी लगा हुआ है इस आईसी के पिन पे ऐसे ऐसे उंगली घसीए। उंगली घसने से दोस्तों अगर आईसी सही रहेगा तो पिक्चर दोस्तों ऊपर नीचे जंप करता है, लाइट ऐसे।
अगर जंप कर रहा है तो दोस्तों हमारा आईसी बिल्कुल सही है, हमारा फॉल्ट वर्टिकल ऑसिलेटर सेक्शन में है। तो आप दोस्तों जो वर्टिकल ऑसिलेटर सेक्शन है, जो सिस्टम आईसी से सिग्नल आता है, उसको दोस्तों चेक करें, ठीक है, उसी में आपका प्रॉब्लम है। समझ गए हैं आप। अगर जंप नहीं करता है तो दोस्तों आप आईसी को चेंज कर दें, आपका प्रॉब्लम सही हो जाएगा। ये तो हुआ दोस्तों आपका Horizontal line के विषय में। इस और दोस्तों इस फॉल्ट को हम लोग Horizontal line कहते हैं। अब दोस्तों इसी में एक जो फॉल्ट आता है वह ऐसा आता है, लाइन थोड़ा सा सांप ऐसा दोस्तों टेढ़ा मेढ़ा रहेगा। तो जब सांप ऐसा टेढ़ा मेढ़ा सिंगल एक लाइन आए तो आपका दोस्तों फॉल्ट आएगा युग कॉइल में। आपका एक कॉइल दोस्तों हंड्रेड परसेंट खराब रहेगा, ठीक है। तो आप दोस्तों एक कॉइल को रिपेयर कर दीजिएगा तो दोस्तों प्रॉब्लम सही हो जाएगा, ठीक है। किट में प्रॉब्लम नहीं रहता है दोस्तों जब टेढ़ा मेढ़ा लाइन आता है तो, ठीक है। एक प्रॉब्लम आता है दोस्तों, देखिए ऐसा टीवी है और ऊपर में दोस्तों टीवी के टॉप स्क्रीन पर दोस्तों आपको पतला पतला लाइन चार पांच गो आ रहा है। उस स्थिति में दोस्तों खराब होता है। यहाँ पर जो 100 एम एफ डी पच्चीस वोल्ट का कैपेसिटर लगा हुआ है, यह कैपेसिटर खराब रहता है। इस कैपेसिटर को बदल देंगे तो आपका प्रॉब्लम दोस्तों सही हो जाएगा। अगर इस कैपेसिटर को बदलने से भी प्रॉब्लम सही नहीं हो रहा है, या दोस्तों इसके रिलेटेड पार्ट से, और इसके रिलेटेड पार्ट दोस्तों ये वाला सब है पिन प्रिंट, इसको दोस्तों अच्छे ढंग से चेक कीजिए। अगर सब सही है तो दोस्तों आप लास्ट में आईसी को चेंज कर दें, आपका प्रॉब्लम दोस्तों सही हो जाएगा, ठीक है। आगे का प्रॉब्लम दोस्तों देखिए, ये समझिए, ये आपका टीवी है। टीवी के स्क्रीन पर दोस्तों बीच में केवल पिक्चर आ रहे हैं, ये पिक्चर, और दो तीन इंची नीचे से और दो तीन इंची ऊपर से दोस्तों पिक्चर कट रहा है। इस स्थिति में आपको खराब कहाँ कहाँ रहता है, इस स्थिति में दोस्तों आपको चेक करना है। यहाँ पर देखिए 4.7 ओम्स का जो रेजिस्टेंस लगा हुआ है, इसमें से कोई एक रेजिस्टेंस दोस्तों खराब रहता है, पार्लर में जो लगा हुआ रहता है सीरीज में, इसमें से कोई एक रेजिस्टेंस खराब है। अगर खराब नहीं है तो दोस्तों दोनों रेजिस्टेंस आप नया लगाकर चेक कर लें, या दोस्तों इससे रिलेटेड पार्ट को आप चेक कर दे जाएं। इसका प्रिंट दोस्तों कहीं से टूटा हुआ हो सकता है, इसको दोस्तों ध्यानपूर्वक आप चेक कीजिए, और जो भी रेजिस्टेंस पीएफ लगे हुए हैं इसको दोस्तों ध्यान से चेक कीजिएगा तो आपका प्रॉब्लम दोस्तों रिपेयर हो जाएगा, ठीक है। और इसी में दोस्तों एक पार्ट आता है, बीच में पिक्चर आएगा और दोस्तों ये लाइन सीधा के जगह दोस्तों ऐसे हल्का तिरछा रहेगा, टेढ़ा मेढ़ा। तो इस स्थिति में दोस्तों आपका युग कॉइल खराब रहता है, तो युग कॉइल को दोस्तों आप रिपेयर करें या नया लगा दें, प्रॉब्लम सही हो जाएगा, ठीक है। एक फॉल्ट आता है दोस्तों, देखिए टीवी में ऐसा और दोस्तों ये बीच से ऊपर में है पिक्चर आएगा, ये इसमें पिक्चर आ रहा है और नीचे में दोस्तों आपको पिक्चर नहीं आ रहा है, इसमें दोस्तों पिक्चर नहीं है, नो, और इसमें दोस्तों है यस, आधा से ऊपर में है। इस स्थिति में दोस्तों खराब क्या रहता है, तो इस स्थिति में दोस्तों सबसे पहले आपको चेक करना है यह आईसी से जो दोनों सप्लाई आ रहा है, दोनों सप्लाई को दोस्तों चेक करना है कि कौन सप्लाई आ रहा है कौन नहीं। यह दोनों सप्लाई को दोस्तों जरूर चेक करें। और दोस्तों यह जो रेजिस्टेंस लगा हुआ है इसको दोस्तों सर्किट बोर्ड से नि-, बाहर निकाल कर दोस्तों चेक करें। इसका वैल्यू दोस्तों बढ़ जाने के कारण दोस्तों यह बीमारी आता है, या दोस्तों यह खराब हो जाने के कारण, रेजिस्टेंस खराब हो जाने के कारण दोस्तों ऐसा फॉल्ट आता है, पूरा दोस्तों शॉर्ट कर जाता है, रेजिस्टेंस कट जाता है, या दोस्तों वैल्यू बढ़ जाएगा तो करंट ज़्यादा रोक लेगा तो दोस्तों आईसी को सप्लाई नहीं मिलेगा तो दोस्तों प्रॉब्लम आएगा। अगर दोस्तों सिग्नल सही आ रहा है, सभी सिग्नल सही आ रहे हैं तो दोस्तों आपका प्रॉब्लम आईसी में आएगा, आईसी को आप चेंज कर दें, ठीक है। और जो भी हम वोल्टेज दिखाए हैं दोस्तों आईसी का, इसमें से कोई भी ज़्यादा वोल्टेज आपको आगे पीछे मिलेगा तो दोस्तों आईसी में प्रॉब्लम होगा, ठीक है। और दोस्तों एक प्रॉब्लम आता है, ये देखिए ये तो टॉप स्क्रीन पर हुआ। दूसरा प्रॉब्लम आता है आधा से नीचे में है पिक्चर आएगा, ऊपर में है नहीं आएगा, इसमें दोस्तों पिक्चर नहीं रहेगा नो, और इसमें दोस्तों पिक्चर रहेगा यस, ठीक है। आधा से नीचे में है और आधा से ऊपर में है नहीं, यह भी दोस्तों प्रॉब्लम इसी से आता है। सिस्टम आईसी से जो सिग्नल आता है इसी से प्रॉब्लम आता है। इसी में से कोई दोस्तों एक सप्लाई खराब हो जाता है तो दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम आता है। और दोस्तों आईसी भी खराब होने से प्रॉब्लम आता है, क्योंकि दोस्तों आईसी का कोई एक पिन खराब हो जाएगा इससे रिलेटेड तो दोस्तों प्रॉब्लम आपको आ जाएगा, ठीक है। तो इसको दोस्तों ध्यानपूर्वक आप चेक कीजिएगा तो प्रॉब्लम दोस्तों आपका सही हो जाएगा, ठीक है। आगे का प्रॉब्लम दोस्तों देखिए, ये टीवी है, ठीक है, और इस पर दोस्तों खरा पट्टी आ रहा है सात रंग का या तीन चार कलर का दोस्तों खरा खरा पट्टी आता है कलर में। इसको दोस्तों हम लोग रेनबो फॉल्ट कहते हैं। अब रेनबो फॉल्ट कैसा होता है दोस्तों आपको स्क्रीन पर दिखा देते हैं, ध्यान से देखिएगा दोस्तों, देख लीजिए यही रेनबो प्रॉब्लम है। अगर यह फॉल्ट आए, रेनबो फॉल्ट आए तो दोस्तों क्या खराब होता है यह समझ लीजिए, ठीक है। तो दोस्तों रेनबो फॉल्ट को ठीक करने के लिए हमारा जो ई एस टी से सप्लाई आता है नेगेटिव, यह सप्लाई दोस्तों खराब हो जाता है, यह रेजिस्टेंस खराब हो जाएगा, डायोड खराब हो जाएगा, या दोस्तों आईसी को नेगेटिव सप्लाई जब नहीं मिलेगा तो दोस्तों टीवी की स्क्रीन पर रेनबो फॉल्ट आता है, ठीक है, समझ गए हैं आप। और एक लास्ट प्रॉब्लम है दोस्तों, देखिए ये टीवी बीच में Horizontal line और ऊपर दोस्तों तीन चार लाइन लाइट भी आता है, नीचे दोस्तों में ही में ही लाइन या दोस्तों लाइन नहीं रहता है। इस स्थिति में भी दोस्तों आप आईसी से रिलेटेड सर्किट को चेक कीजिए, या आपका पीएफ वगैरह ख़राब होगा, रेजिस्टेंस भी ख़राब होता है, या दोस्तों ज़्यादातर दोस्तों आपको आईसी ही ख़राब होता है, क्योंकि दोस्तों आईसी जब टीवी चालू होता है तो दोस्तों हीट होता है और हीट होने के वजह से दोस्तों कभी कभार ओवर हीट हो जाता है तो दोस्तों आईसी ख़राब हो जाता है। ठीक है, तो इस स्थिति में दोस्तों आपको आईसी को चेक करना है। अब ये दोस्तों हाँ देखिए रेनबो फॉल्ट तो आ रहा है लेकिन नेगेटिव सप्लाई इसमें नहीं जा रहा है, तो कह सकते हैं कि नेगेटिव सप्लाई जब इसके अंदर नहीं जाएगा तो वो टीवी के स्क्रीन पर Horizontal line आएगा। तो दोस्तों कहना आपका बिल्कुल सही है, लेकिन दोस्तों एक अर्थ और रहता है इसके सर्किट के अंदर जो सारे पीसीबी को, सारे सिस्टम को अर्थ देता है, जो सप्लाई से नेगेटिव सप्लाई आउट होता है पावर सप्लाई से, वह नेगेटिव सप्लाई दोस्तों इसके अंदर भी कनेक्ट रहता है कहीं कहीं। जैसे देखिए ये नेगेटिव सप्लाई है, नेगेटिव सप्लाई पर फिल्टर कैपेसिटर हम लगाए हुए हूँ, तो यहाँ पर नेगेटिव है तो हम नेगेटिव लगा दिया, ये प्लस है तो ये सप्लाई दोस्तों हमको प्लस में जाना चाहिए था, लेकिन दोस्तों हम लगाए हैं नेगेटिव में, आपको चित्र दिखा रहे हैं। क्यों? क्योंकि दोस्तों यह जो नेगेटिव का चित्र है यह दोस्तों जो आपका पावर सप्लाई से अर्थ आउट होता है उसमें दोस्तों यह कनेक्ट होता है। तो जब उसमें दोस्तों कनेक्ट होगा और यहाँ से दोस्तों डायोड से नेगेटिव सप्लाई इसको मिलेगा तो ये तो नेगेटिव है, लेकिन ये दोस्तों इस, इस कैपेसिटर के लिए ये नेगेटिव सप्लाई पॉजिटिव हो जाता है। ठीक है, समझ गए हैं बात को। और यह भी दोस्तों नेगेटिव सप्लाई जो रहता है वो पावर सप्लाई से जो नेगेटिव आता है उसी में दोस्तों यह कनेक्ट रहता है। ठीक है, आप अच्छी तरह समझ गए। कहीं कहीं दोस्तों और प्रिंट में दोस्तों यह कनेक्ट रहता है। अगर दोस्तों आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो बाएं साइड अंगूठे के निशान को टच कर एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन ऑल करें। अब चलिए दोस्तों किस सामान के बदले हम कौन सा नंबर लगा सकते हैं इसके विषय में दोस्तों समझिए। सबसे पहले दोस्तों देखिए यहाँ पर जो सप्लाई रेजिस्टेंस दिखा रहा है यह दोस्तों जीरो दशमलव सैंतालीस ओम्स का रेजिस्टेंस है एक वाट का। एक वाट के जगह दोस्तों आप दो वाट भी रेजिस्टेंस इसमें लगा सकते हैं। और सैंतालीस ओम्स के जगह दोस्तों दशमलव में हाफ वाट से नीचे दोस्तों दस, किसी में दोस्तों आपको दशमलव दस वोल्ट दस ओम्स का रेजिस्टेंस मिलेगा और किसी में दोस्तों आपको सत्ताईस ओम दशमलव सत्ताईस ओम्स का रेजिस्टेंस मिलेगा। ठीक है, यह रेजिस्टेंस दोस्तों लो पावर का रेजिस्टेंस होता है और दोस्तों यह एक प्रकार का फ्यूज का भी दोस्तों काम करता है। अगर यह रेजिस्टेंस खराब है और आग, अगर आपके पास रेजिस्टेंस है तो आप रेजिस्टेंस लगा दें, अगर नहीं है और नहीं मिल रहा है तो इसके जगह दोस्तों करना यह है कि जम्फर जम्फर कर दे दोस्तों, इसको एक तार से दोस्तों जम्फर कर दें, प्रॉब्लम सही। ठीक है, ये डायोड दोस्तों देखिए, ये डायोड दोस्तों आता है T T V R zero six, इसके जगह पर दोस्तों एक सौ संतावन लगा सकते हैं, एक सौ अंठावन दोस्तों लगा सकते हैं। टी वी आर जीरो बाईस, इसके जगह दोस्तों ये कोई भी दोस्तों दोनों में से कोई भी डायोड दोस्तों लगा सकते हैं। और दोस्तों कोई कोई डायोड दोस्तों थोड़ा सा मोटा रहता है, एम्पियर ज़्यादा वाला। एक डायोड दोस्तों पतला रहता है, I N चार हज़ार सात ऐसा। एक दोस्तों आपको I N तिरपन निन्यानवे ऐसा डायोड मिलेगा, या दोस्तों एफ आर दो सौ सात जो डायोड देखे हैं मोटा में, वैसा दोस्तों डायोड किसी किसी सर्किट में लगा हुआ रहता है, तो उसके जगह दोस्तों आप I N तिरपन निन्यानवे या एफ आर दो सौ सात भी दोस्तों डायोड इसमें लगा सकते हैं, आपका दोस्तों प्रॉब्लम सही हो जाएगा। ठीक है, ये फिल्टर कैपेसिटर है। तो दोस्तों यहाँ पर 470 ओम्स से 1000 एम एफ डी तक आप फिल्टर कैपेसिटर लगा सकते हैं। इसमें 25 वोल्ट है, 35 वोल्ट भी आप लगा सकते हैं दोस्तों, आपका लग जाएगा। ठीक है, तो ये दोस्तों सेम है। यहाँ पर दोस्तों समझिए, ये 100 एम एफ डी 25 वोल्ट का कैपेसिटर है, इसके जगह दोस्तों आप 220 25 भी लगा सकते हैं। I N चार हज़ार सात डायोड है तो दोस्तों I N चार हज़ार सात सभी जगह डायोड मिलता है, आप इसके जगह पर सेम डायोड दोस्तों लगा दें। ठीक है, ये रेजिस्टेंस है दोस्तों 270 ओम्स ये वाला, और ये वाला छप्पन ओम्स। इसका जगह दोस्तों आप थोड़ा सा आगे पीछे भी रेजिस्टेंस लगा सकते हैं। ठीक है, ये सब जो रेजिस्टेंस है दोस्तों यह क्वार्टर में रेजिस्टेंस होता है। मतलब दोस्तों कहने का अर्थ है कि 100 परसेंट का चौथाई भाग रहता है, यानी 25 परसेंट। तो दोस्तों ये यही दोस्तों रेजिस्टेंस लगता है। जैसे दोस्तों देखिए, देखिए ये रेजिस्टेंस जो आप देख रहे हैं, ये देखिए दोस्तों ये रेजिस्टेंस मोटा है, ये हाफ वाट है, ये दोस्तों क्वार्टर में है, इससे दोस्तों इसका आधा वाट है। तो ये दोस्तों क्वार्टर रेजिस्टेंस इसको कहते हैं, मतलब पच्चीस परसेंट दशमलव पच्चीस परसेंट का रेजिस्टेंस है। यह दोस्तों पचास परसेंट है, और इससे दोस्तों एक वाट और मोटा आता है, दो वाट दोस्तों उससे और दोगुना मोटा आएगा। यही दोस्तों रेजिस्टेंस होता है। ठीक है, अब डायोड के विषय में समझिए। देखिए ये डायोड पतला है, देख रहे हैं, और यहाँ वाला दोस्तों डायोड देखिए ये मोटा है। ये डायोड दोस्तों देखिए थोड़ा सा पतला है ये वाला, और ये वाला डायोड दोस्तों देखिए देखने में मोटा लग रहा है। तो इस पतला डायोड से दोस्तों इस मोटा डायोड का दोस्तों एम्पियर दोस्तों ज़्यादा होता है, इसलिए दोस्तों इसको मोटा बनाता है। ठीक है, तो ये दोस्तों मोटा में आपको I N तिरपन निन्यानवे मिलेगा, एफ आर दो सौ सात मिल जाएगा। ठीक है, वह दोस्तों दोनों यूज कर सकते हैं। और पतला में दोस्तों आपको बी ए एक सौ संतावन, बी ए एक सौ उनसठ दोस्तों डायोड आता है, I N चार हज़ार सात आता है। ये दोस्तों सेम डायोड है। समझ गए हैं आप अच्छे तरह से।
ठीक है, तो ये सब दोस्तों आपको हम बता दिए हैं, ध्यानपूर्वक समझ गए हैं। यहाँ पर दोस्तों जो हाफ वाट है इसके जगह दोस्तों आप एक वाट भी रेजिस्टेंस आप लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये तो हुआ एलजी के विषय में। यह दोस्तों आईसी सलोरा में भी लगता है, अनेकों ब्रांड कंपनी दोस्तों इस आईसी को लगाता है। कहीं दोस्तों आपको सैमसंग कंपनी में भी मिल जाएगा। ठीक है, लेकिन सर्किट दोस्तों सेम होगा, लेकिन रेजिस्टेंस का वैल्यू दोस्तों आपको आगे पीछे मिल सकता है। कैपेसिटर भी दोस्तों कहीं कहीं सेम आपको मिल जाएगा। ज़्यादातर दोस्तों यही सब कैपेसिटर यूज होता है। दोस्तों हम जितना भी आपको फॉल्ट बताए हैं ये सारे फॉल्ट के ऊपर दोस्तों हम वीडियो बना रखे हैं और दोस्तों ठीक करके भी दोस्तों दिखाए हैं। अगर दोस्तों आपको इसका प्रैक्टिकली वीडियो देखना है तो आप हमारे होम चैनल पेज पर जाइए, आपको वीडियो मिल जाएगा। या दोस्तों इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये सारे वीडियो का लिंक मिलेगा, आप दोस्तों वीडियो देखकर अच्छे तरह समझ जाइए। ठीक है, तो दोस्तों यदि आपके कोई मन में सवाल हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा और कमेंट में यह ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। अगर किसी प्रकार का कोई दिक्कत होता है या कोई और फॉल्ट हमसे छूट जाए तो उसके विषय में भी जानकारी हमको दे दीजिए, या हमसे कोई भूल चूक हो जाए तो उसको माफ़ करें। और दोस्तों कुछ कमेंट कीजिए, हम आपको जवाब देने का प्रयास करेंगे। या दोस्तों आप बताइएगा तो हम आगे एक और वीडियो इस पर बनाकर आपको दिखाएंगे। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों आपको बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।